हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों क्रिश्चियन कल्चर, जिसे लिखा था नीरज सिंह चौधरी ने। नीरज सिंह चौधरी ने इसमें दिखाया है दोस्तों कि किस तरह क्रिश्चियन सिविलाइजेशन और इंडियन सिविलाइजेशन में अंतर है और वो लोग अपने गॉड्स के बारे में क्या सोचते हैं, क्या कल्चर है उनका और कौन-कौन से लोग हैं जो वहाँ पे उस कल्चर को फॉलो करते हैं और कैसे फॉलो करते हैं और वो कल्चर कैसे अलग है हमारे कल्चर से, यानी इंडियन कल्चर से, उन्होंने यह दिखाया है। तो दो कल्चरों के बीच में हम अंतर देखेंगे, क्रिश्चियन सिविलाइजेशन और इंडियन सिविलाइजेशन में। सबसे पहले हम नीरज सिंह चौधरी के बारे में जान लेते हैं। नीरज सिंह चौधरी का जन्म हुआ था दोस्तों 1897 में और इनकी मृत्यु हो गई 1999 में। यह एक इंडियन राइटर थे दोस्तों और इन्होंने दो लैंग्वेजेस में लिखा था, इंग्लिश और बंगाली में। इन्हें आनंद पुरस्कार भी मिल चुका है 1988 में। इन्होंने एक फेमस बुक लिखी थी जिसका नाम था टू लीव और नॉट टू लीव और the autobiography of an unknown Indian. ये तो हो गया दोस्तों नीरज सिंह चौधरी के बारे में। नीरज सिंह चौधरी ने इसमें क्या बताया है दोस्तों क्रिश्चियन सिविलाइजेशन में और कैसे इसे इंडियन सिविलाइजेशन से अंतर बताया है, आइए देखते हैं। सबसे पहले नीरज सिंह चौधरी बताते हैं कि इंग्लिश कल्चर जो है, यानी कि क्रिश्चियन सिविलाइजेशन के जो लोग हैं वो क्वाइट सीरियस रहते हैं, काफ़ी हर चीज़ को गंभीरता से लेते हैं और कैसे सीरियस हैं वो एक एग्जाम्पल देते हैं। एडिसियस एडवेंचर के बारे में बताते हैं जो कि वंडरलैंड में रहते थे, लेकिन वो सिर्फ एक डिवोशनल मैथमेटिशियन नहीं थे, वो अपने रिलीजियंस के प्रति काफ़ी डिवोशनल थे। तो इसमें नीरज सिंह चौधरी ये बताते हैं कि किस तरह इंग्लिश मैन्स कितने डिवोशनल होते हैं अपने कल्चर को लेकर। ये लोग अपने रिलीजन और कल्चर दोनों को पकड़े हुए हैं, इनमें कभी अंतर नहीं आया। जो ये पहनते थे शुरू से वही आज भी पहन रहे हैं। इसके बाद ऑथर कैंटरबरी में आते हैं और बताते हैं कि वहाँ के कल्चर कैसे हैं। ऑथर कहते हैं कि जब वो कैंटरबरीज गए थे तो वहाँ वो किंग कॉलेज में गए थे जो चैपलीज में है। वो वहाँ पे जब एक आदमी से मिली तब उसने कितने अच्छे से डिस्क्राइब किया वेस्टर्न कल्चर को और कैसे उनके कल्चर और रिलीजन्स को मिक्स किया और वो आज भी उसे सीरियसनेस से कैसे फॉलो कर रहे हैं, ये उन्हें जाकर वहाँ पता चला। जब ऑथर किंग कॉलेज गए तो उन्होंने एक बच्चे को देखा, एक लड़के को देखा वहाँ पे सिंग करते हुए और उन्होंने पाया कि उसने एक रिलीजन सॉन्ग गाया और जिसमें एक पीस था।
और इतना खूबसूरती से वो लोग गा रहे थे और शाम को फिर उन्होंने पेयर्स प्रेयर्स स्टार्ट किए। उन्होंने इंडिया में ये सुना था कि ये सब उन लोग फॉलो नहीं करते, वो लोग काफ़ी मॉडर्न हैं, पर ये सब सारी बातें गलत थी, वो अपने कल्चर को आज भी फॉलो करते हैं। इसके बाद ऑथर बताते हैं कि अगर हम अपने रिलीजन हिंदुइज्म रिलीजन्स को लें और क्रिश्चियन रिलीजन्स को लें तो इन दोनों सिविलाइजेशन में काफ़ी अंतर हैं। ये लोग डेली नहीं जाते चर्च, हम लोग डेली जाते हैं मंदिर, पर ये लोग जब चर्च नहीं जाते फिर भी इनके अंदर वो रिलीजन, वो फेथ, वो वेस्टर्न कल्चर है। पर हमारे अंदर सिर्फ हम जब टेंपल जा रहे हैं तो सिर्फ एक डिवोशनल की तरह जाते हैं और फिर हम सारी बातें भूल जाते हैं, हमारे अंदर वो चीज़ें नहीं रहती। और कई लोग तो मंदिर इसलिए जाते हैं कि वो दिखा सकें कि वो कितने डिवोशनल हैं, पर क्रिश्चियन सिविलाइजेशन में ऐसा नहीं है। वो लोग डेली चर्च नहीं जाते, पर अपने कल्चर को वो फॉलो करते हैं और डिवोशन और डिवोटीज़ में हमेशा गुम रहते हैं। इसके बाद वो ब्राह्मण्स के बारे में बताते हैं कि हमारे यहाँ सिर्फ ब्राह्मण्स ही कल्चर को जानने का दावा करते हैं और वो ही जानते हैं, हमें नहीं बताया जाता है, हमें ये बातें नहीं बताई जाती है, पर क्रिश्चियन सिविलाइजेशन में ये बातें सबको बताई जाती है और सबको पता भी रहती है अपने कल्चर के बारे में। उसके बाद वो कहते हैं कि हिंदुइज़्म में हर एक कैटेगरी बांटा हुआ है और हम लोग कैटेगरी से भगवान के पास जाते हैं। जैसे कि राजा जाता है किंग गॉड के पास ताकि वो अपने लिए ताकत, पावर और वेल्थ मांग सके, और मर्चेंट यानी कि बिजनेसमैन्स जाते हैं ताकि वो अपने लिए वेल्थ मांग सके, और पीजेंट्स यानी कि किसान जाते हैं ताकि उनकी फसलें अच्छी हो सके और वो भगवान से यह मांग सके। और हमारे यहाँ के बच्चे भी भगवान से कुछ ना कुछ मांगने ही जाते हैं, जैसे कि हमें अच्छे से पास करा देना वगैरह वगैरह। पर कोई भी भगवान के लिए और भगवान को मानने के लिए नहीं जाता है, बस कुछ ना कुछ मांगने के लिए जाता है। और हमारे धर्म में वो पवित्रता वो नहीं दिखती, क्योंकि हम गॉड के पास कुछ मांगने ही जा रहे हैं, अपने धर्म को पवित्र हम नहीं कर पा रहे हैं। या चौधरी चरण सिंह बोलना चाह रहे हमें। इसके बाद नीरज सिंह चौधरी ये भी कहते हैं कि जो वेस्टर्न कल्चर है वो अपने वेल्थ के लिए जाते हैं, पर अपने डिवोशनल, अपने डिवोटीज़, अपने फेथ को नहीं भूलते।
Christian civilisation हमसे भिन्न इसलिए भी है क्योंकि वो अपने कल्चर को, अपने जो गॉड हैं उसे इसलिए याद करते हैं क्योंकि उन्होंने सेक्रीफाइस दिया था और वो अब उनकी जो स्टैचू है उसके सामने खड़ा होकर के उसके सेक्रीफाइसेस को याद करते हैं और देख या उसे याद करके और प्रेयर करते हैं। और हिंदुइज्म अपने गॉड को ऐसे याद करते हैं जैसे कि उन दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ हो, एक चीज़ मांगी गई हो और वो उसे मांग रहे हो अपने गॉड से। वो अपने गॉड्स के इंटरेक्ट होना चाहिए उन्हें, पर वो इंटरेक्ट नहीं हो करके उनके सेक्रीफाइसेस, उनके जो हेल्पिंग नेचर है गॉड का, उसको याद करने के बजाय वो सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं और भगवान से सिर्फ मांगते रहते हैं। वो अपने रिलीजन को और अपने कल्चर को नहीं जीते हैं। उन्हें भगवान के सेक्रीफाइसेस, उनकी वर्शिप करनी चाहिए, ना कि उनसे सिर्फ और सिर्फ मांगते रहना चाहिए। ऐसा वो अपने कथन में लिखते हैं, यानी कि नीरज सिंह चौधरी हमसे यह कहना चाह रहे हैं दोस्तों। और मॉडर्निज्म जो आया है Christian civilisation में, उन्होंने उस मॉडर्न कल्चर्स को भी एक्सेप्ट किया है और इस मॉडर्न कल्चर में वो काफ़ी ज़्यादा अपने कल्चर्स, अपने डिवोशनल्स को आगे बढ़ चुके हैं। वो काफ़ी ज़्यादा विकसित हो चुके हैं वो देश, पर वो अपने कल्चर, अपने डिवोशनल और अपने जो जितना भी उनके गॉड ने उन्हें दिया है उस गॉड के बारे में भी वो सोचते हैं। और जितना भी वो चर्चेस या फिर जितना भी वो डिवोशनल थिंग्स बनाते हैं, जैसे कि वो एक एग्ज़ाम्पल देते हैं दोस्त, वो कहते हैं कि एक बार जब मैं पार्टी में गया था कैडबरी में, तब मैंने वहाँ देखा, वहाँ पे एक चर्च था जो कि थॉमस बिगस का था और वहाँ पे लिखा हुआ था कि ये जो चर्च जिस पे बिलोंग करता है थॉमस से, वो थॉमस कौन था और उनकी जो ब्लैक प्रिंसेस थी वो कौन थी। और ये ना सिर्फ उस घटना, उस हिस्ट्री को बताता है, बल्कि ये वह भी बताता है कि वो अपने कल्चर से साइड हो चुके हैं। वहाँ पे और भी कुछ मूर्तियाँ थी, उसे देखकर ऐसा लगता था कि वहाँ पे एंजल्स हैं और उनमें पंख बने हुए थे। तो ये एंजल्स हैं जो कि इन मूर्तियों के चारों तरफ फैले हुए थे उस चर्च में। और उनके जो साइंटिफिक थॉट्स थे उस चर्च को लेकर के और जो मॉडर्न फैसिलिटीज़ थी वो।
उस चीज़ को दिखा रही थी और वो कहीं कलर्ड की हुई थी उन मूर्तियों में, उन स्टैचूज़। और ये चीज़ें इन्फ्लुएंस करती थी कि वो किस तरह अपने रिलीजन्स को मेमोराइज कर रहे हैं। और इंग्लैंड और और यूरोपियंस कंट्रीज़ में ये देखा गया है कि जो जितने रिच हैं वो उतने ही रिलीजन होते हैं दोस्तों, और जो लोअर क्लास हैं वो उतने रिलीजन नहीं होते हैं, उन्हें बस अपनी ज़रूरतों से मतलब होता है। पर इसका अपोजिट है हमारे इंडियन सिविलाइजेशन में। हम अपने से जो मध्यम परिवार के होते हैं वही भगवान को वर्शिप करते हैं और याद करते हैं, जबकि जो अपर क्लास में होते हैं वो अपने आप को भग बॉस मानने लगते हैं, यहाँ तक कि वो अपने आप को भगवान मानने लगते हैं उन गरीबों का। अपर कास्ट जो होते हैं वो इंडियंस के, वो अपने आप को भगवान मानने लगते हैं और अपने जो गॉड हैं उनकी वर्शिप करना भूल जाते हैं और वो अपने आप को सुपीरियर समझने लगते हैं। और फिर वो भूल जाते हैं कि उनसे ऊपर भी एक गॉड है। वो सोचते हैं कि ये हमारी ज़रूरत नहीं है कि हम भगवान को याद करें, यह सब गलत है। और यही सब बातें उन्होंने अपने इस कथन में बताई है दोस्तों। आपको यह एक्सप्लेनेशन कैसी लगी हमें लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करके बताएं। Thank you दोस्तों, मैं आपको मिलूंगा।